स्वागत आपके ड्राइव सबाग में मैं हूँ प्रोमीत और अब हम चेक आउट करेंगे क्यूजे मोटर सैकल्स से दो उनकी बाइक्स तो पहली वाली है और दूसरी वाली है दी एस आर के 700 तो क्योंकि यह मोटर सैकल जैसे एंक्लोज जगे पर है तो हम अंदर नहीं जा सकत है तो इसलिए हम दोनों मोटर सैकल्स को आपके लिए की वीडियो में कवर करेंगे तो दिस इस दी एसार के 700 एंड एक क्विक वाकराउंड ताकि आप देख लें की मोटर सैकल कैसी दिखती है चारो तरफ से सब्सक्राइब करेंगे तो आगे के तरफ आपको कुछ ऐसा मिलने वाला है इसका है पूरा एलीडी है डियार्ल्स मोजूद एलीडी में एलीडी इंडिकेटर अपसाइड दॉन फोर्क मिल जाएगा स्पोर्ट वील्स तो नहीं मिलेंगे ओविस्टी इसमें आपको अलोई मिलने वाले हैं यहां पर आपको ड्यूल डिस्क और यह है इसका एंजिन टैंक कुछ ऐसा दिखने वाला है अगर आप स्विच गेर क्वालिटी की बात करें तो स्विच यहां पर अजस्टेबल क्लच लिवर के साथ दिस इस दी ल्सीडी स्क्रीन और दिस इस दिश्टेश के कॉलिटी फटराइस एंसाइड और यहां पर अजस्टेबल ब्रेक लिवर भी मिल जाता है दी एस आर के 700 बैजिंग मिलेगी और क्यूजर मोटर्स की बैजिंग यहां मिल जाती है स्प्लिट सीट मिलेगा LED टेल लाइट मिलने वाला है और दिस इस हाओ दे लोग राम इस वह दे एक्सोर स्वन जाष्ट रहों इस वहाँ इंगी ऊंटेव यह एश्ट की थीए इस वहाँ पर दिसेंग पॉइंट यहवाँ खें प्रेट ख्रड्स की बात करो मैं तो इस इस आ ट्विट थींड पॉर्स पार शॉर्स पाइट सिक्षट सीवन थेज इनम सिंग त 735 मेर्व गांड चलिरंस, 196 kg का मोर्सक्ल है यह यह तार फिफ्ती लीटर्स का फ्यूल ताइक विल इन तर फिफ्ती लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलेगा विच प्र ट्री डी सिंट अमांड फ्यूल प्यूल और यह तो नियुट प्रियूल इंट्वाट रूप्स प्रेंड फ है वो डिस्क साइज is a 320 mm आपको dual disc मिलने वाले drilled rotors के साथ और पीछे का जो डिस्क है that is a 240 mm with dual channel ABS टाइर प्रफाइल की बात करें तो आगे के तरह 120 by 70 r17 पीचे के तरह 160 by 80 पीचे के तरह 160 by 60 r17 मिलने वाला है and with alloy wheels अब यहां पर आते हैं चेकिंग आओ the qj motor r400 so this is a fed version a quick walk around ताकि अब देख सेखें कि यह वाली motorcycle कैसी जिखती है so this is how it looks like in par with the r15 and start करते हैं इसके front end से तो यहां पर आपको fly screen your rear view mirrors LED LED DRL LED headlight LED indicators upside down fork drill rotors alloy wheels side के तरह आपको यहां qj motors की badging मिल जाएगी नीचे के तरह आपको srk 400 rr की badging मिलने वाली है fed motorcycle पूरी की पूरी देख सकते हैं फैरिंग यहां तक आती है and switch gear quality और एक बार आपको cluster भी दिखा देता हूं so this is how the switch gear quality looks like adjustable levers के साथ यहां पर राइट-hand side पर यहां पर आपको adjustable brake lever के साथ switch gear quality को ऐसा मिलने वाला है पीछे से आप अगर इसको देखेंगे इस प्लिट सीट मिलने वाली है टैंक का डिजाइन कुछ वाइसा मिलेगा and यह आप देख सकते हैं बहुत जादा फिमिलियर है यह motorcycle तो इस अल्री इंडियन मार्केट एंड पीजे का सेक्शन कुछ ऐसा होने वाला है पिलन की सीट काफी पतली से होने वाली तो ओविसली लॉंग क्राइब्स में दिक्कत होगी LED इंडिकेटर लेदी टेल लाइट अलुमिनियम पेग्स अंड लोडा कोछ ऐसा है यह दाट सी एग्सट अपर स्पेसिकेशिन की बात करें तो यहां प्र आपको जो है एक तो यहां प्र आपको फॉर हनुद्टी सीजी के एंजिन मिलने वाला है यह तो यहां प्रत हमेद सीजिन्डर एंजिन 14.3 liters का fuel tank मिलने वाला है 790 mm की seat height that is decent seat height और telescopic upside down front fork पीछे के तरफ आपको telescopic coil spring coil dampers जो की adjustable है for pre-load and rebound आए का disc single ही मिलेगा आपको नहीं सुरी इसमें dual disc मोजो दे सेट से दिखनी रहा था सो drilled rotors मिलेंगे 260 mm का आगे का disc और पीछे का जो आपको 240 mm का disc मिलने वाला है with dual channel ABS tire profile will be 110 70 r17 and 150 60 r17 and both are alloy wheels तो जिया दोस्तों यह था QJ Motors का r400 and this was the srk700 I hope अपकी वीडियो अच्छा लगा और बाइक्स अच्छी लगी हो तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शाय सब्सक्राइब करना ना भूले मैं प्रमीट सायनों करता हूं see you next time thank you so much for watching take care be safe right safe and मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में